नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट सौरभ Technuter से हूं और आज हम आपके लिए लेके आए हैं इन्फिनिक्स की ये नई स्मार्टफोन Zero 8i, जो कि आज आपको इंडिया में लॉन्च हुआ है। इस स्मार्टफोन का हम करेंगे आपके लिए डिटेल रिव्यू और जानेंगे कि ये स्मार्टफोन कैसा है। तो आइए अपनी इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इस बॉक्स के अंदर आपको कौन-कौन से आइटम्स मिलते हैं, फिर हम बात करेंगे इसके फीचर्स के बारे में, फिर हम देखेंगे कि स्मार्टफोन के अंदर आपको सेटिंग्स एरिया में क्या-क्या है और इसकी जो पिक्चर की क्वालिटी है वो कैसी है। तो आइए अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं इसके बॉक्स के आइटम्स से। तो यहाँ पे देखिए ये हैं सारे आपको बॉक्स के अंदर के आइटम्स। सबसे पहले ये देखिए ये है इसका स्क्रीन गार्ड। इसके बाद ये देखिए ये है आपको स्टिकर्स, आप देख सकते हैं। इसके अलावा ये है इसका चार्जिंग एडेप्टर, आप देखिए ये है आपको चार्जिंग कॉर्ड जो कि यूएसबी टाइप सी पोर्ट के लिए आता है। यहाँ पे आप देखिए यूएसबी टाइप सी आपको चार्जिंग कॉर्ड है। इसके अलावा ये देखिए ये है आपको स्मार्टफोन, कितना प्रीमियम लुक दे रहा है यहाँ पे। यही है आपको इन्फिनिक्स की Zero 8i, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा ये देखिए ये है आपको कुछ यूजर गाइड्स, यहाँ पे आप देखिए ये है सिम एजेक्टर टूल, इसके अंदर आप देख सकते हैं। और ये है इसका बैक कवर, यहाँ पे आप देखिए ये है बैक कवर। तो ये सारे आइटम्स जो हैं ये आपको बॉक्स के अंदर से मिले हैं। तो आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पे ये जो इसके स्क्रीन की जो साइज है ये आपको 6.85 इंच की है, जो कि आपको फुल एचडी प्लस डिस्प्ले के साथ आता है। इसके ठीक ऊपर यहाँ पे सामने यही देखिए ये है इसका डुअल लेंस सेल्फी कैमरा, जिसमें कि एक लेंस जो है ये आपको 16 मेगापिक्सल का है और जो दूसरा लेंस है ये आपको 8 मेगापिक्सल का दिया गया है। इसके अलावा बात करें इसमें प्रोसेसर की, तो इसमें आपको प्रोसेसर मिलता है हीलियो जी नाइन्टी टी का आपको प्रोसेसर मिलता है। इसके अलावा इसमें आपको रैम जो है ये काफी पावरफुल है, ये है आपको आठ जीबी की। और अगर हम बात करें इंटरनल स्टोरेज की, तो ये जो आपको स्मार्टफोन है ये आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी के इंटरनल स्टोरेज के साथ आता है। बैटरी जो इसमें दी गई है ये आपको पैंतालीस सौ एम एच की दी गई है, जो कि आपको 33 वाट सुपर चार्ज सपोर्ट के साथ आता है। इसके अलावा आइए हम एक और बात आपको बताना चाहेंगे, ये जो आपको स्मार्टफोन है इसके जो स्क्रीन का जो रिफ्रेश रेट है ये आपको 90 हर्ट्ज है। ये, ये मैं आपको यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर मैं आपको मैं चल के मैं दिखाता हूँ। ये देखिए ये हम सेटिंग एरिया के डिस्प्ले के अंदर आ गए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन रिफ्रेश रेट जो है ये आपको 90 हर्ट्ज यहाँ पे दिया हुआ है। 90 हर्ट्ज भी है, 60 हर्ट्ज भी है, ये आप देख सकते हैं। तो ये काफी अच्छी बात है। इसके अलावा एक और जो बढ़िया बात है इस स्मार्टफोन की वो है इसका बैक कैमरा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो बैक कैमरा है ये आपको 4 लेंस के सेटअप के साथ आता है। यहाँ पे देखिए इसका जो प्राइमरी लेंस है ये आपको 48 मेगापिक्सल का है। उसके अलावा जो दूसरे जो 3 लेंस है वो भी मैं आपको बताना चाहूंगा। एक लेंस जो है ये आपको 8 मेगापिक्सल का है, जो कि आपको अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरे के सेटअप के साथ आता है। इसके अलावा जो तीसरा जो कैमरा है ये आपको बुके लेंस है, यानी जो भी आप पोर्ट्रेट आपको इमेज क्लिक करना है उसके लिए है। और जो चौथा लेंस है ये आपको एआई लेंस है, जिससे कि आप जो लो लाइट की जो फोटोज हैं वो काफ़ी अच्छे से आप ले सकते हो। तो ये आपको इसके जो चारों कैमरे का ये सेटअप है और इसके ठीक नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्लैश दिया हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करें इसके डिजाइन की तो ये देखिए इस स्मार्टफोन के ठीक ऊपर यहाँ पे आपको कुछ नहीं है। इसके ठीक नीचे यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको यूएसबी टाइप सी पोर्ट है। ये देखिए ये है आपको 3.5 mm ऑडियो जैक एरिया और ये है आपको स्पीकर ग्रिल जहां से की आवाज आती है। इसके अलावा बात करें इसके लेफ्ट हैंड साइड पे तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे है इसका सिम ट्रे एरिया और इसके राइट हैंड साइड पे ये है देखिए ये है इसका वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज बटन है यहाँ पे। और इसके ठीक नीचे ये देखिए ये जो है ये एरिया, इससे आप दो काम कर सकते हो। एक तो इस स्मार्टफोन को आप लॉक अनलॉक कर सकते हो और यही जो है ये है आपको इसका फिंगरप्रिंट सेंसर एरिया। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो है ये है इसका पावर बटन और साथ में ये है आपको इसका फिंगरप्रिंट सेंसर एरिया। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे डिवाइस को कर दिया लॉक और यहाँ पे जैसे मैं अपने इस फिंगर को रखूंगा ये देखा आपने काफी तेजी से डिवाइस को अनलॉक करता है। फिर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए काफी हल्का सा टच किया और ये जो आपको स्मार्टफोन को अनलॉक कर दिया। तो ये काफी एक अच्छा प्रीमियम फीचर लगा इस स्मार्टफोन में मुझे, क्योंकि यहाँ पे आपको साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है और बढ़िया बात है कि ठीक सामने यहाँ पे आपको डुअल लेंस कैमरा का सेटअप है और ठीक बैक साइड में यहाँ पे इसका जो है ये देखिए चार लेंस के कैमरे के सेटअप के साथ आता है। और यहाँ पे देखिए कैमरा का जो मॉड्यूल है यहाँ पे जो इसका जो डिजाइन है आप देख सकते हैं काफी प्रीमियम डिजाइन यहाँ पे लग रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग भी यहाँ पे आपको दी गई है। सिम ट्रे एरिया की बात करें तो ये देखिए यहाँ पे इस स्मार्टफोन में आपको सिम ट्रे एरिया जो है ये आपको तीन स्लॉट के साथ आता है, दो सिम के लिए और एक ये देखिए ये है माइक्रो एसडी कार्ड के लिए। आइए अब हम इस स्मार्टफोन के अंदर चलकर देखते हैं कि इसके सेटिंग एरिया के अंदर आपको क्या-क्या मिलेगा। तो ये देखिए यहाँ पे सबसे ऊपर है माई फोन, उसके बाद है वाईफाई हॉटस्पॉट है, ये देखिए डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस है। इसके अंदर जैसे कि मैंने आपको दिखाया था ये देखिए स्क्रीन रिफ्रेश रेट यहाँ पे आप देख सकते हैं 90 हर्ट्ज 60 हर्ट्ज ये है। इसके अलावा अगर आपको इस, इसके अंदर आपको डार्क थीम भी है, यानी अगर आपको ये देखिए अगर आपको स्मार्टफोन को डार्क करना है, डार्क थीम को इनेबल करना है तो आप यहाँ से भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि इसको आप यहाँ से भी नोटिफिकेशन एरिया में जाके यहाँ से भी कर सकते हैं। इसके अलावा फॉन्ट साइज है, ये सारा ऑटो रोटेट ये आप देख सकते हैं, ये सब दिया हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे स्टोरेज है, प्रीवेसी है, सिक्योरिटी है, ये देख सकते हैं, ऐप अपडेट है, गेम मोड है, सोशल टर्बो है। ये जो आपको नॉर्मल आपको जो भी इन्फिनिक्स के जो स्मार्टफोन हैं उनमें ये सारे जो आपको फीचर्स हैं वो होते हैं। इसके अलावा सिस्टम के अंदर आप देखिए, सिस्टम के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं सिस्टम, सिस्टम अपडेट। अगर आपको कभी भी अपने इस स्मार्टफोन को आपको अपडेट करना है तो आप यहीं से जाके सिस्टम को अपडेट कर सकते हो।
इसके अलावा अगर आपको रिस्टोर करना है, फैक्ट्री रीसेट करना है, वो भी आप देखिए यहाँ पे आपको रीसेट ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, इरेज ऑल डेटा यानी फैक्ट्री रीसेट का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करें नेविगेशन कीज की तो आपको स्क्रीन के ऊपर बैक, होम और रिसेंट यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। इसके अलावा देखिए आप माई फोन के अंदर गए हैं तो इसमें मैंने जो भी आपको फीचर्स बताए इस स्मार्टफोन की वो सारा आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको अवेलेबल है। ये देखिए इसमें आपको जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये आपको एंड्रॉयड 10 है, ये आपको देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अलावा रैम आठ जी बी है, इंटरनल स्टोरेज एक सौ अट्ठाईस जी बी है, ये सारा आप देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अलावा इस स्मार्टफोन में आपको गूगल के सारे ऐप मिलते हैं, गूगल है, जीमेल है, मैप्स है, Youtube है, ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक्सप्रेस फैमिली के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे आपको स्मार्ट स्कैनर है। इसके अलावा आप देखिए टूल्स के अंदर आपको कैलकुलेटर है, साउंड रिकॉर्डर है, ये सारी चीज़ें आपको दी गई हैं। डीटीएस साउंड भी है, एफएम रेडियो भी है। और अगर हम सोशल की बात करें कि आपको सोशल मीडिया के कौन-कौन से ऐप्स जो हैं इसमें आपको प्रीलोडेड आपको मिलेंगे, वो है आपको इंस्टाग्राम है, मैसेंजर है, ये सारा आप देख सकते हैं। तो ओवरऑल ये सारे आपको प्रीलोडेड ऐप्स इसके अंदर हैं। तो आइए दोस्तों अब हम इस स्मार्टफोन पे गेम को प्ले कर कर देखते हैं और चेक करते हैं कि क्या गेम इस स्मार्टफोन पे खेलते समय लैग कर रहा है या नहीं कर रहा है, कितना स्मूथली चल रहा है, ये भी हम चेक करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम कॉल ऑफ ड्यूटी को हम प्ले करने चलते हैं। यहाँ पे कंटिन्यू, मल्टीप्लेयर, स्टार्ट। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे गेम आप अब स्टार्ट होने वाला है और यहाँ पे हम हमारा मेन होगा कि हम गेम कितना स्मूथली चल रहा है। यहाँ पे हम चेक करेंगे कि ये देखिए यहाँ पे गेम काफ़ी स्मूथ चल रहा है, यहाँ पे कहीं कोई लैग नहीं है, आप देख सकते हैं। और अगर हम देखें तो यहाँ पे ग्राफिक्स भी काफ़ी सही आ रही है, यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी स्मूथली चल रहा है। आप देखिए यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं काफ़ी सही गेम चल रहा है यहाँ पे, आप देखिए। तो ओवरऑल यहाँ पे ये जो कॉल ऑफ ड्यूटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देखिए स्मूथ चल रहा है ये गेम। यहाँ पे आप ग्राफिक्स को भी आप देख सकते हो, हमारा मेन यहाँ पे मोटो है कि कि गेम कैसा चल रहा है। आइए अब हम दूसरे गेम को अब हम प्ले कर कर चेक करते हैं कि वो कैसा है। तो इसके लिए हम एसफेल्ट 9 को हम यहाँ पे हम प्ले करने जाएंगे। तो ये देखिए एसफेल्ट 9 को हम प्ले करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे गेम आपको स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे आप गेम की क्वालिटी को देख सकते हैं, काफ़ी सही है। और ग्राफिक्स को भी देखिए और गेम काफ़ी स्मूथ यहाँ पे आपको चल रहा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए गेम काफ़ी स्मूथ चल रहा है और सबसे बढ़िया बात है कि कहीं लैग नहीं कर रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे अभी आपने देखा कि गेम की जो भी क्वालिटी है वो आपको इस स्मार्टफोन पे काफ़ी प्रीमियम है, काफ़ी अच्छा है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था डिस्प्ले में कि इसके अंदर आपको जो इसके जो स्क्रीन का जो रिफ्रेश रेट है ये आपको 90 हर्ट्ज का है, तो जिससे कि आपको गेम खेलने में काफ़ी सही तरीके से मज़ा आएगा, काफ़ी सहूलियत होगी, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपने देखा कि ये मैं फर्स्ट आ गया। तो गेम की क्वालिटी जो है इस स्मार्टफोन पे आपने देखा कि काफ़ी प्रीमियम है, काफ़ी सही तरीके से गेम इसके ऊपर चला है और कहीं कोई लैग नहीं है। आइए अब हम इसके कैमरे एरिया के अंदर चलते हैं और यहाँ चेक करते हैं कि इसके अंदर आपको कौन-कौन से मोड्स मिलेंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम कैमरे के अंदर आ गए हैं। यहाँ पे मोड्स की बात करें तो यहाँ पे आप देखिए ए आई कैम है, इसके बगल में ब्यूटी है, बुके है, सुपर नाइट है। सुपर नाइट इसका काफ़ी अच्छा है। इसके अलावा वीडियो है आपको और शॉर्ट वीडियो है। वीडियो की बात करें तो इस स्मार्टफोन से आप 4K तक के वीडियो आप बना सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे 4K मेंशन है। इसके अलावा सबसे बढ़िया बात यह है कि जब भी आप वीडियो बनाओगे वहां पे आप इसको जैसे आप इनेबल करोगे तो ultra steady shot is on, यानी अगर आपका हाथ हल्का सा भी अगर हिल भी रहा होगा तो भी आपकी जो वीडियो की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी आएगी। तो ये भी एक काफ़ी एक अच्छा फीचर है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि कैमरे के अंदर आपको और कौन-कौन सी सेटिंग्स है तो देखिए यहाँ पे पिक्चर साइज को आप देख सकते हैं, ये सारी आपको पिक्चर साइज मिलेगी। इसके अलावा आई ऑटो फोकस है, लोकेशन है, ये सारा आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए ये आपको पिक्चर के लिए यहाँ पे आपको दिया हुआ है एच डी आर मोड है। इसके अलावा 48 मेगापिक्सल ऑन ऑफ है। यहाँ पे आप कॉर्नर पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे अलग-अलग आप देखिए ये फिल्टर्स यहाँ पे आपको मिलते हैं, तो ये सारा भी आपको यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए आप एच डी आर को ऑन ऑफ या इनेबल या ऑटो आप कर सकते हैं, ये सारा आपको दिया हुआ है। इसके अलावा ये देखिए यहाँ पे वाइड एंगल अगर आपको क्लिक करना है तो ये देखिए वाइड एंगल शॉट, आप जैसे इस पे टैप करोगे यहाँ पे वाइड एंगल शॉट इनेबल हो जाएगा। ये देखिए नाइट व्यू 2x shot, ये सारा आप देख सकते हैं यहाँ पे है। यहाँ पे ब्यूटी मोड के अंदर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपको काफी सारे इसमें एआई के आपको मोड्स दिए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये काफी एआई के मोड्स हैं, आपको इसको आप सेलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ भी आपको एआई के मोड्स हैं जो कि आपको बॉडी शेप्स एंड साइज के हिसाब से यहाँ पे दिए गए हैं। तो ये तो सारी बातें हो गई इसके कैमरा के मोड्स की। आइए अब हम बात करते हैं इसके पिक्चर के सैंपल की। तो ये देखिए, ये मैंने इसके फ्रंट कैमरे से ये इमेज लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी क्लैरिटी कितनी अच्छी है। इसके अलावा इसके अंदर आपको ए आर स्टिकर्स हैं, थ्री डी स्टिकर्स हैं, उसके थ्रू ये इमेज लिया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे भी आप पिक्चर की क्वालिटी और ये जो थ्री डी इफेक्ट है ये भी काफ़ी सही है। उसके अलावा इस इमेज को देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे जो कलर्स हैं वो जो ओरिजिनल कलर्स हैं वैसे ही दिख रहे हैं, जैसे blue, orange, red, white, yellow, ये सारा आपको दिख रहा है। अगेन यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे कलर्स काफी सही से यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। इसके अलावा इस इमेज को भी आप देख सकते हैं। आइए अब इस इमेज को दिखाने का मेरा मेन मोटो ये है कि यहाँ पे आप देख देखिए मैं इसको पूरा जूम कर रहा हूँ और यहाँ पे आप इस हेडफोन की ये जो भी आपको यहाँ पे जो छेद हैं ये आप काफी आसानी से देख पा रहे हैं। ये देखिए कितने दूर से लिया है, लेकिन यहाँ पे मैं इसको जो पूरा जूम कर रहा हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लैरिटी कितनी अच्छी है, फोटो यहाँ पे फट भी नहीं रहा है।
अगर यहाँ पे आप, आप ये देखिए इस इमेज को, यहाँ पे मैं आपको पूरा जूम करके दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे पिक्चर की क्वालिटी यहाँ पे काफ़ी सही है। अगेन आप इस जगह पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी आप देखिए तो पिक्चर की क्वालिटी यहाँ पे बैक, ये देखिए बैक कैमरे के सैंपल्स हैं, यहाँ पे आप इस इमेज को भी आप देख सकते हैं, काफ़ी क्रिस्टल क्लियर इमेज है यहाँ पे आप देखिए। इस इमेज को लेने का मेन मतलब ये था कि दोनों जो है ये आपको साइड में है और मैंने इसको साइड एंगल से लिया है और यहाँ पे आप यहाँ पे आप फेस देख सकते हैं कितनी अच्छी डिटेलिंग है यहाँ पे। इस इमेज में देखिए बैकग्राउंड जो है ये आपको ब्लर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और यहाँ पे ये दोनों जो ऑब्जेक्ट हैं यहाँ पे इनकी तो क्लैरिटी है काफी सही है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ये जो इसका जो बैक कैमरा है काफी सही है। यहाँ पे ये जो मैं आपको इमेज दिखा रहा हूँ ये आपको ये देखिए एक छोटा सा लैंप है, ये देखिए इस पूरी रोशनी में ये लैंप है, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, डिटेलिंग दिखा रहा हूँ, काफी सही है। इसके अलावा यहाँ पे देखिए जब कमरे की लाइट जो ऑन थी उसके बाद मैंने जो इमेज लिया है इसके लो लाइट कैमरे से, यहाँ पे आप इसकी क्लैरिटी देख सकते हैं काफी सही है। आइए अब हम इसको ये देखिए, ये मैंने जब पूरे कमरे की लाइट को ऑफ करके ये इमेज लिया है और आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्लैरिटी कितनी अच्छी है। यहाँ पे आप देखिए अगेन इस इमेज को भी आप देख सकते हैं, क्लैरिटी काफी सही है, काफी अच्छी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखिए अगेन ये फ्रंट कैमरे के ये सैंपल है और यहाँ पे डिटेलिंग और मेरे ये जो फेस की जो क्लैरिटी है काफी सही है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ओवरऑल जो इसका जो पिक्चर के जो सैंपल्स हैं, फ्रंट कैमरा, बैक कैमरा, इसकी जो नाइट कैमरे की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी सही है। इसके अलावा जो आपको इसमें जो आपको स्टिकर्स हैं, थ्री डी स्टिकर्स हैं, वो सब भी काफ़ी अच्छा है, जो कि यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था। ये देखिए यहाँ पे आप अलग-अलग फेस बना सकते हो, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो ओवरऑल जो इसकी जो कैमरे की क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी। आइए अब हम बात करते हैं इसके नोटिफिकेशन एरिया की। तो ये देखिए ये है इसका नोटिफिकेशन एरिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मिलता है वाईफाई, ब्लूटूथ, हॉटस्पॉट है, एयरप्लेन मोड है, फ्लैश लाइट है, डार्क थीम है, स्क्रीनशॉट है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं बाइक मोड है, यहाँ पे देखिए वन हैंड है, आई केयर है। ये सारे आपको नोटिफिकेशन एरिया में आपको मिलते हैं। तो दोस्तों ये मेरा आपके लिए एक डिटेल रिव्यू था इन्फिनिक्स की इस स्मार्टफोन Zero 8i के ऊपर, जो कि आज आपको इंडिया में लॉन्च हुआ है। इसका प्राइस कितना है, इसको आप कहां से परचेज करोगे, ये सारी जो बातें ये मैं नीचे डिस्क्रिप्शन एरिया में आपके साथ शेयर कर दूंगा। और आपको इस स्मार्टफोन से रिलेटेड जो भी जानकारी चाहिए वो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, तो वहां पे मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों अब मैं आपसे इस वीडियो से विदा लेना चाहूंगा। Sayonara, take care, thank you.